हलो एक्वेरियोस वेलकम टू माई चानल टारो डिवाइन लाव में मैं हूँ शिवांगी आपके लिए लेकर आए हूँ यहाँ पर करियर से डिलेटेड एनजी ओके सो गाईज यह कलेक्टिव रेडिंग है जिनसे भी रेजोनेट होता है उन्होंने रखना है और जिनको भी पस्तना रिविंग चाहिए उन्होंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देवे नमबर पर वार्टसप कर सकते हैं यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले गॉर्मेंट जॉब के लिए एक्वेरियस गॉर्मेंट जॉब रिवर्स में आया है ऐसा पैंटिकल्स तो आप बहुत आपने ट्राइ किया है बट यहाँ पर इनर्जी आ रही है कि आप यहाँ पर नर्वस फिल कर रहे हो सक्सेस नहीं मिल रहा है इसलिए बहुत ज़्यादा डिसपोइंटेड हो आपको ऐसे लग रहा है कि positive कही से नहीं हो रहा है बट आपको कोई ना कोई support जरू कर रहा है इसके लिए encourage कर रहा है कि yes आप आगे बढ़ सकते हो यह कर सकते हो तो यहाँ पर आप आगे बढ़ना चाहते हो still आप आगे बढ़ना चाहते हो यह energy है support के वज़े से ओके support के वज़े से आप तो ऐसे लगता है कुछ ना कुछ चांस जरूर मिल जाएगा कई ना कई इस इसकी जो है कभी ना कभी यह energy exam crack कर लेंगे और जरूर अपने नए काम के लिए आके बढ़ेंगे यहां पर एक्चली money and time आपका वेस्ट थोड़ा सा वेस्ट हो रहा है इसके वज़े से आप एंसाइटी में हो ओके आईए energy बढ़ रहे हैं निकान आप थोड़ा सा mood of हो रहा है आपका यहां पर eight of cups के energy थोड़ा सा mood of हो रहा है नहीं आप खुद होकर नहीं सोच पा रहे हो बट आपको कुछ न कुछ support मिर रहा है मैंने कहान है यहां पर support मिर रहा है आपको और वो support के वज़े से आप आगे जाना चाहते हो तो यहां पर या किसी का dream के लिए तो भी आप इस government job को continue रखना चाहते हो यह energy आ रहे हैं temperance seven of cups confused हो night of pentacles confused हो आपके पॉस knowledge अच्छा है आप career oriented person हो बट फिर भी यहां पर थोड़ा सा रुके हुए हो okay confused हो रहे हो कि क्या करना चाहिए कुण से exam देनी चाहिए क्या ने में यहां पर आपना खुद यहां पर आपना थोड़ा खुद के तरफ ध्यान देना चाहिए अपने अपने आपको हील करना चाहिए future के तरफ देखो ना की दूसरे के तरफ देखो यहां पर comparison बहुत कर रहा है आपकी कोई और कैसे कर रहा है कोई और कैसे कर रहा है बट आपको यहां पर guideline बहुत अच्छी मीड रही है कोई जो भी होगा आपको guideline कर रहा है कि आपको beautiful guideline आप इसमें सुसेस हो सकते हो तो गाइडलाइन निलाए है को आप कर सकते हो आपको स्टॉक नहीं होना है आपको कन्फ्यूज नहीं हो यहां पर आपको मौँवन वह नहीं होना है यह इनर्जी है आपको struggle तो है यहाँ पर क्या पता यहाँ पर है न सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिण रहा है आपको पता नहीं है यहाँ पर government job के लिए आपको बार-बार मुझे वही energy आ रही है यहाँ डेफिनेटली आपको success मिलेगा justice जरू मिलेगा आपको success रहेगा तो आप ट्राइ कर सकते हो at least one year तो भी आप ट्राइ कर सकते हो one year में या seven month में जो भी exams आ रहे है उसको आप ट्रैक कर सकते हो तो yes आप success रहो के तो guys जिनसे भी resonate होता है उन्होंने like जरू करना है next हम यहाँ पर देखते है private job के लिए Aquarius Aquarius three of wands reverse में आया है okay यहाँ पर आपको judgment मेरा है okay judgment मेरा है आपके लिए door open हो रहा है आपको clearity नहीं है बट आप toxic energy बहुत ज़्यादा लेकर बैठे हो यहाँ पर door open हो रहा है आपके financially growth होने वाली है बट आपको दीख नहीं रहा है आप बहुत ज़्यादा एक तो आपके आजू बाजू बहुत ज़्यादा ऐसे लोग है डेविल जैसे लोग है जो कि आपको success नहीं दे रहे है आपको bother कर रहे है आपको डर लग रहा है यहाँ पर यह भी हो सकता है आपको डर लग रहा है कि जो भी आपको जो भी आपको private job याप कुछ भी मिलेगा तो आप वहाँ पर stuck हो जाओगे यहाँ वहाँ पर आपको success नहीं मिलेगा इसलिए आप अपने limited area में रहना पसंद कर रहे हो आप growth के दरफ नहीं देख रहे है नर्वस हो शायद क्योंकि जो पाना चाहते थे वो पान नहीं मिल नहीं रहा आपको इसके वज़े से नर्वस फिल कर रहे हो दफूल मैंने कहा ना आप देख नहीं रहे हो आपके नहीं से start है आपके लिए door open हो रहा है financially strong हो confusion में हो निकल जाओगे आप confusion से यह select करे या वो select करे ऐसा भी किसी का mode है king of wants death आप दोनों में से एक चीज को आपको select करना है definitely यहाँ पर आपका three of wants का card positive आया है okay so definitely आपको forcefully energetic fashionable आपको crazy होना है आप crazy नहीं हो रहे हो आप slow energy में हो dull energy में हो आप बहुत ज़्यादा anxiety में हो या आप compare कर रहे हो बहुत negative thoughts कर रहे हो आपको ऐसे लगता है नहीं success नहीं मिलेगा return चले जाए जहाँ पर भी गया है आपको डर सा लग रहा है यह भी energy है आपको ऐसे लग रहा है क्योंकि आपके seniors जो है जो शायद आपको बहुत bother कर रहे है उसके वज़े से भी आप शायद यह job switch करना चाहते हो यह भी energy है तो आपके patience खतम हो रहे है guys आप चाहाए तो नया job जो भी आपको opportunity आती है वो कर सकते हो आप okay yes आप यह जो current situation में जो energy चल रही है sorry current situation में जो आपका job चल रहा है okay आपको switch करना है याने आपको चोड़ कर कहीं और जाना है तो yes आप जा सकते हो okay definitely थोड़ा सा time लगेगा 8 या 9 months लग सकते है 6 months लग सकते हैं बढ़ आपको अच्छा job मिल सकता है so आप मुहन हो सकते हो energy आपर आ रहे है so guys जिनसे भी resonate होता है उन्होंने रखना है यहाँ पर बिजनस के लिए आया है positive the fool का card आया है okay बिजनस के लिए हम देखते हैं यहाँ पर ओके आप खुद के उपर trust रख रहे हो आगे बढ़ना चाहते हो पर आपको ऐसे लगता है जब तक आपको पूरा याने confirmation नहीं हो जाता कि yes मैं पूरी तरह success हो बिजनस मेरा आगे बढ़ेगा तभी मैं यह बिजनस का decision लेना चाहता हूँ यह energy आ रहे है आप बहुत ज़्यादा चिंता में हो आगे तो बढ़ना चाहते हो बट बहुत ज़्यादा चिंता में हो आपको loss का बहुत ज़्यादा डाडल लग रहा है profit का तो नहीं लग रहा है profit के बारे में ज़्यादा नहीं सोच रहे हो पर loss के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हो यहाँ पर clarify करते है new business something कोई लोग यहाँ पर new business start करना चाहते है यह भी energy है page of wants yes definitely आप नया कुछ सोच रहे हो करने के लिए मैंने कहा ना आप फिर भी nervous हो आपको डर लग रहा है आपके लिए जो opportunity है वो आपको लेना है नहीं लेना है इस वज़े से आप यहाँ पर थोड़ा सा wait करना चाहते हो टाइम लगा रहे हो यहाँ पर भी slow energy है बट यहाँ पर आप आगे बढ़ोगे यह business आप करना चाहो जो business करना चाहते हो उसकी I think यहाँ पर आप पूरी तरह study करना चाहते हो जो भी करना चाहते हो इसलिए आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो आप कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते हो आप पूरी तरह complete सब कुछ knowledge मिलने के बाद में आपको जब confirmation हो जाएगा कि yes यह आपके लिए ही बना हुआ business है याने आपके लिए है यह आप इसमें growth कर सकते हो देन आप यह business में आगे बढ़ोगे और नए से start करोगी यह नए जा रहे है अभी फिलाल आप वो hold करना चाहते हो शायद कुछ तो भी ऐसा loss हुआ है कुछ तो भी manipulate हुआ है या कुछ तो भी आप किसी के साथ में तो भी आपका थोड़ा crossing हुआ है ओके business को लेकर इसलिए बहुत जादा एक tower moment आकर गया है आपके इसमें तो उसके वज़े से आप थोड़ा सतर अलट रहकर नए से आगे बढ़ना चाहते हैं यह नए ज़े हैं यहाँ पर जब भी आप आगे बढ़ोगे तो yes, definitely आपका future के लिए देखना है यहाँ पर success ज़रूर है okay, so beautiful card की रहे हैं यहाँ पर success ज़रूर है आपको आगे बढ़ सकते हो so guys, यहाँ पर final हम लेते हैं और जिनके साथ में भी यह resonate होता है उन्हाने like करना है divine के तरफ से आप message लेती हो overall aquarius के लिए क्या message है thank you so much aquarius wisdom beautiful energy आई है okay, यहाँ पर change और burn out okay, so यहाँ पर to focus on the past is to loss the future advice from the older person which will allow you to move on, ठीक है so आपको यहाँ पर अपने बड़े बुजरूर्ग लोगों की advice लेना है चाहे जिस field में आप जाना चाहते हो, government हो, private हो या जो भी है में चाहिए वो changes आपको करने है okay, fresh energy में रहना है यहाँ पर guideline आ रहे है so guys, मैं आपर यह reading close करती हूँ I hope आपको reading अच्छे लगे होगी जिनके साथ में भी resonate होती है उन्होंने like जरू करना है next video में मुलते हैं new topic के साथ में तब ते के लिए bye bye, take care, thank you so much and namaste